नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का vishu shantam में। आज हम जानेंगे कि ब्रह्मचर्य की इच्छा रखने वाले भगवान गणेश का दो दो विवाह कैसे हुआ। एक समय धर्मात्मज नाम के एक राजा हुए, जिनकी कन्या का नाम तुलसी था, जो यौवन अवस्था में थी। तुलसी अपने विवाह की इच्छा लेकर तीर्थ यात्रा पर निकल पड़ी। उन्होंने कई जगहों की यात्रा की। एक स्थान पर तुलसी ने तरुण अवस्था में तपस्या में रत भगवान श्री गणेश को देखा। भगवान गणेश का रूप अत्यंत मोहक और आकर्षक था। तुलसी भगवान गणेश के इस रूप पर मोहित हो गई और भगवान गणेश से अपने विवाह का प्रस्ताव उनके समक्ष रखने के लिए उनकी तपस्या भंग कर दी। लेकिन भगवान गणेश ने स्वयं को ब्रह्मचारी बताते हुए तुलसी का विवाह प्रस्ताव ठुकरा दिया। तुलसी भगवान गणेश के इस प्रकार रूखे व्यवहार और अपना विवाह प्रस्ताव ठुकराए जाने से बहुत दुखी हुई और आवेश में आकर भगवान गणेश को दो विवाह होने का श्राप दे दिया, जिसके बाद भगवान गणेश ने भी तुलसी को असुर से विवाह होने का श्राप दे दिया। बाद में तुलसी को अपनी गलती का एहसास हुआ, जिसके बाद तुलसी ने भगवान गणेश से क्षमा मांगी। तब भगवान गणेश ने कहा कि ना तो तुम्हारा श्राप खाली जाएगा और ना मेरा श्राप खाली जाएगा। मैं रिद्धि सिद्धि का पति बनूंगा और तुम्हारा भी विवाह राक्षस जलंधर से अवश्य ही होगा, लेकिन अंत में तुम भगवान विष्णु और श्री कृष्ण की प्रिया बनोगी और कलयुग में भगवान विष्णु के साथ पौधे के रूप में तुम्हारी पूजा की जाएगी, लेकिन मेरी पूजा में तुलसी का प्रयोग नहीं किया जाएगा। मित्रों, आपको आज की जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही इस video को लाइक और शेयर ज़रूर करें। आप सबको राधे राधे।